हेलो स्टूडेंट्स, कैसे आप सभी लोग। आज हम इस वीडियो में हमारा हिंदी का चैप्टर 17 करने वाले हैं, जिसका नाम है निरीक्षण। ठीक है, इस वीडियो के इस वीडियो को मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा और इसके आखिरी में मैं आपको इसके क्वेश्चन आंसर्स भी दूंगा। इसके लिए आप वीडियो आखिरी तक जरूर देखना, ओके। लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे आगे के वीडियोस मिलते रहे। और इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक प्लेलिस्ट का लिंक दिया, जिस पर आप क्लिक करोगे तो आपको हमारे सारे वीडियोस मिल जाएंगे। ठीक है, वो लिंक अगर आपको कमेंट सेक्शन में नहीं मिला मिला तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पक्का वहां पर मिल जाएगा, वहां से आप देख सकते हो। ओके, तो चलो स्टार्ट करते हैं। देखो, हमारे चैप्टर का नाम क्या है, निरीक्षण। निरीक्षण मतलब क्या होता है, किसी भी चीज को ध्यान से देखना, ध्यान से ऑब्जर्व करना। तो देखो, ये चैप्टर में हमें किस चीज का निरीक्षण करने बोला गया है, किस चीज को ध्यान से देखने या ध्यान से ऑब्जर्व करने बोला गया है। हमें यहाँ पर एक प्लांट, एक पौधा, एक पौधे को बोला गया है कि हम उसे खुले खुले हवा में रखेंगे, मतलब जहाँ पे उसको धूप मिले, अच्छे से हवा मिले, वहां पर रखेंगे और उसको ऑब्जर्व करेंगे कि उसके साथ क्या हो रहा है, वो प्लांट कैसा है। उसके बाद उसी प्लांट को हम एक बंद रूम में रखेंगे, बंद कमरे में, जहां पर ना उसको सूरज की रोशनी मिलेगी ना हवा मिलेगी। तब वो पौधा कैसा रहेगा वो हम यहाँ पे आ, उसका हम निरीक्षण यहाँ पे करने वाले हैं, उसको हम ऑब्जर्व करेंगे। चलो देखते हैं कैसे है। तो देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, किसी एक प्रकार के दो बीज जैसे चना, मूंग, मटर, जौ आदि लो। यहाँ पे देखो क्या बोल रहे हैं कि किसी भी एक प्रकार के दो बीज, दो बीज हमें दो मतलब सीड्स लेने हैं। वो सीड कौन से हो सकते हैं, आप चना ले सकते हो, मूंग ले सकते हो, मटर ले सकते हो, तो जौ ले सकते हो। ठीक है, ठीक है, वो लेने के बाद आपको क्या करना है आगे, उन्हें दो अलग अलग गमलों में बो। अब देखो क्या बोल रहे हैं आपको कि आपको क्या करना है, जो बीज आप लोगे दो, उन्हें क्या करना है, अलग अलग गमलों में बो देना है। जैसे कि यहाँ पर देखो आप देख सकते हो किया गया है, वो बीज को एक ये गमले में बोया गया है, एक ये गमले में। अब देखो आगे क्या है, प्रत्येक दिन दोनों गमलों में थोड़ा थोड़ा पानी छिड़को। अब क्या बोल रहे हैं कि प्रत्येक मतलब कि हर एक, मतलब क्या बोल रहे हैं यहाँ पे कि हर एक दिन आप क्या करो, दोनों गमलों में थोड़ा थोड़ा पानी छिड़को, थोड़ा थोड़ा पानी डालो। अब देखो आगे उसके उसके बाद आपको क्या करना है, तुम देखोगे कि दो तीन दिन बाद दोनों गमलों में अंकुर उगाए हैं। क्या बोल रहे हो, क्या बोल रहे हैं यहाँ पे कि जब आप पानी उसमें डालोगे तब दो तीन दिन बाद आप क्या देखने वाले हो कि दोनों गमलों में अंकुर आ गया है, मतलब छोटा सा पौधा आ गया है। ओके, आगे क्या है, अंकुरों के बढ़ने के लिए थोड़ा समय दो। अब क्या बोले, जो अंकुर है, जो छोटा सा पौधा आया है, अब उसको बढ़ने के लिए थोड़ा सा समय दो, थोड़ा सा टाइम दो। तीन चार दिन में वे पौधों में बदल जाएंगे। अब क्या बोल रहे हैं कि तीन चार दिन जब आप उन्हें बढ़ने का समय दोगे उस अंकुर को, तो तीन चार दिन बाद क्या होगा, वो पौधों में बदल जाएंगे, वो पौधे बन जाएंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, पहले गमले को छत, आंगन या ऐसे स्थान पर रखो जहां पौधों को सीधे धूप लग सके।
अब देखो क्या बोल रहे हैं, जो पहला गमला है उसको आपको क्या करना है, आंगन में या तो देखो छत पर, आंगन में या तो ऐसी स्थान मतलब ऐसी जगह पर रखना है जहां पर उसे सीधे सीधे धूप लग सके, मतलब सी, सीधे सीधे सूरज की रोशनी उस तक आए, ऐसी जगह आपको रखना है पहले गमले को। अब देखो दूसरे गमले के साथ क्या करना है आपको, दूसरे गमले को कमरे में ऐसे स्थान पर रखो जहां धूप ना आती हो। अब क्या बोले, जो दूसरा गमला है आपको उसको क्या करना है, एक ऐसे स्थान मतलब एक ऐसी जगह पर रखना है जहां पर धूप नहीं आती हो। मतलब कि क्या आप कर सकते हो, एक रूम में रख सकते हो, कमरे में। कमरे में तो धूप नहीं आती है, बंद बंद कमरे में आप रख सकते हो। ओके, अब देखो आगे क्या बोल रहे हैं, पांच दिन बाद दोनों पौधों का निरीक्षण करो। अब क्या बोल रहे हैं कि देखो निरीक्षण मतलब क्या, ऑब्जर्व करना, ध्यान से देखना। तो यहाँ पे क्या बोले कि पांच दिन बाद आप क्या करो, दोनों पौधों का निरीक्षण करो, मतलब कि उन्हें ध्यान से देखो। अब देखो आगे क्या होगा फिर, तुम देखोगे कि धूप में रखे पौधे के पत्ते हरे हैं, वे अधिक स्वस्थ हैं। क्या बोले, जब आप दोनों पौधों का निरीक्षण करोगे, जब ध्यान से देखोगे, तब आप क्या देखोगे कि जो धूप में पौधा था उसके जो पत्ते, उसकी जो लीव्स है वो हरी है, और वो जो धूप वाला पौधा वो ज़्यादा स्वस्थ है, मतलब कि वो ज़्यादा हेल्दी है। ठीक है, तो यहाँ पर देखो आप पिक्चर में देख सकते हो, ये देखो जो धूप में पौधा रखा हुआ था कैसे एकदम हरा भरा, एकदम स्वस्थ, एकदम हेल्दी लग रहा है। ओके, तो यही हाँ यहाँ पर हमें बोल रहे हैं। देखो आगे क्या बोल रहे हैं, छाया में रखे पौधों के पत्ते मुरझाए हैं और कुछ कुछ पीले पड़ गए हैं। क्या बोल रहे हैं, जो जो छाया में पौधे रखे थे, मतलब कि जो पौधा आपने ऐसी जगह रखा था जिस तक सूरज की रोशनी नहीं पहुंचे, वो पत्ता वो पौधा कैसा हो गया है, मुरझाया हुआ है, मतलब उसके पत्ते जो उसकी लीव्स है मुरझाई हुई है, और इसके कुछ कुछ जो पत्ते हैं वो पीले पड़ गए हैं क्योंकि उन्हें सूरज की रोशनी नहीं मिल रही थी। तो देखो यहाँ पर आप पिक्चर में देख सकते हो कैसे, देखो ये जो ये वाला जो पौधा है, जो गमला है, रूम में रखा हुआ था, कैसे उसके पत्ते एकदम मुरझा गए हैं, एकदम देखो नीचे झुके हुए हैं। ठीक है, अब देखो आगे क्या बोल रहे हैं, ऐसा क्यों हुआ, सोचो और आपस में चर्चा करो। तो क्या बोल रहे हैं, जो पौधा छाया में रखा हुआ था उसके पत्ते मुरझा क्यों गए और इसके कुछ पत्ते पीले क्यों पड़ गए, ये आप आपस में चर्चा करो, आपस में डिस्कस करो। अपना निष्कर्ष शिक्षक को बताओ। और क्या बोल रहे हैं कि अपना निष्कर्ष मतलब जो कि जो आपका रिजल्ट आए, जो आपको कंक्लूजन मिले एंड में, उसको आपको शिक्षक मतलब अपने टीचर को बताना है। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया है। अभी हम चलेंगे क्वेश्चन आंसर्स की तरफ। ठीक है, तो आप पेन और बुक लेकर बैठ जाओ, हम क्वेश्चन आंसर्स करते हैं। तो देखो यहाँ पे मैंने आपके लिए लिख के रखा है, यहाँ पे दो तीन क्वेश्चन है जिसके आंसर मैंने आपको दिया है। ओके, और इस चैप्टर में आपको कुछ ज़्यादा करना नहीं है। तो देखो इसमें पहला क्वेश्चन क्या आपको, धूप में रखा पौधा हरा क्यों है बताओ। तो यहाँ पे क्या बोले, जो धूप में पौधा जो रखा रहता है, जो प्लांट रखा रहता है, वो हरा क्यों रहता है, वो हरा भरा ग्रीन क्यों रहता है, उसका रीज़न आपको बताना है। तो उत्तर क्या आपका, देखो पौधे भोजन के लिए सूर्य का प्रकाश का उपयोग करते हैं। क्या बोल रहे हैं कि जो पौधे रहते हैं वो अपने खाना मतलब अपना अपना खाना बनाने के लिए जो सूरज की रोशनी रहती है, जो सनरेज रहती है, उसका यूज़ करते हैं, उससे वो अपना खाना बनाते हैं, ओके। जिसमें पौधों की पत्तियाँ अहम भूमिका निभाती हैं। क्या बोल रहे हैं कि जो पौधे अपना खाना बनाते हैं तो वो खाना बनाने में जो पौधे की पत्तियाँ रहती हैं उनकी बहुत ज़्यादा भूमिका, बहुत अहम भूमिका रहती है, मतलब वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं उसमें। और आगे क्या बोल रहे हैं, देखो पौधों की पत्तियों में एक हरा वर्णक होता है। देखो वर्णक मतलब क्या होता है, मतलब पिगमेंट, ठीक है। यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, जो पौधे जो पौधे रहते हैं, जो प्लांट रहते हैं, उनकी पत्तियों में मतलब उनकी लीव्स में एक हरा पिगमेंट रहता है जिसे क्लोरोफिल कहते हैं, और उस पिगमेंट को क्या बोलते हैं, क्लोरोफिल। उससे क्या होता है, इसकी उपस्थिति के कारण ही पेड़ की पत्तियों का रंग हरा होता है। क्या बोल रहे हैं, जो ये क्लोरोफिल है इसके रहने की वजह से ही जो पेड़ की पत्तियां रहती है वो हरी रहती है, हरी रंग की रहती है। अभी देखो आगे आपको क्या बोल रहे हैं, क्लोरोफिल सूर्य के प्रकाश को संग्रहण करने में पत्तियों की मदद करता है। संग्रहण मतलब क्या, स्टोर करना, जमा करना। क्या बोल रहे हैं, जो क्लोरोफिल होता है पौधे के अंदर वो क्या करता है, वो पत्तियों को सूरज की जो रोशनी रहती है उसको जमा करने में मदद करता है। आगे क्या देखो आपको आता, पत्तियों द्वारा संग्रहित ऊर्जा को पौधे भोजन के रूप में संचित करते हैं। क्या यहाँ पे बोल रहे हैं कि जो पेड़ की पत्तियां रहती है जो सूरज की रोशनी को अपने अंदर जमा करके रखती हैं, तो पेड़ क्या करता है, उसको अपने भोजन के रूप में यूज़ करता है, मतलब उससे अपना भोजन बनाता है। यही कारण है कि पेड़ की पत्तियां, पत्तियों का रंग हरा होता है। क्या बोल रहे हैं, यही रीज़न है, यही कारण है कि जो पेड़ की पत्तियां रहती हैं उनका जो कलर रहता है वो ग्रीन रहता है, हरा रहता है। ओके, अब देखो सेकंड में क्या है आपको यहाँ पे, सेकंड में बोल, बोल रहे हैं कमरे में रखा पौधा क्यों मुरझा गया बताओ। देखो क्या बोल रहे हैं, जो गमला था जो पौधे का, वो जब भी कमरे में रखा गया तो क्यों मुरझा गया। तो उसका उत्तर क्या है, पौधों का भोजन, पौधों को भोजन के लिए सूर्य के प्रकाश की ज़रूरत होती है। क्या बोल रहे हैं, जो पौधे रहते हैं उनको भोजन के लिए मतलब अपना खाना बनाने के लिए सूरज की रोशनी की ज़रूरत पड़ती है। पौधों पौधों की पत्तियों में एक हरा वर्णक होता है। क्या बोल रहे हैं, जो पौधे की पत्तियां होती है उसमें एक हरा वर्णक मतलब एक ग्रीन पिगमेंट होता है जिसे क्लोरोफिल कहते हैं, जिसे क्लोरोफिल कहते हैं, जैसे कि ऊपर हमने पढ़ा है, ठीक है। क्लोरोफिल सूर्य के प्रकाश को संग्रहण करने में पत्तियों की मदद करता है। क्या बोल रहे हैं, जो क्लोरोफिल रहता है वो पेड़ की पत्तियों को क्लो, सन, जो सनरेज रहती है, सूरज की रोशनी, उसको जमा करने में मदद करता है। अंततः पत्तियां, पत्तियों द्वारा संग्रहित ऊर्जा को पौधे भोजन के रूप में संचित करते हैं। क्या बोल रहे हैं, और जो पत्तियां जो सूरज की रोशनी को, जो ऊर्जा को जमा करते हैं उसको पेड़ अपने भोजन के रूप में यूज़ करते हैं, मतलब उससे अपना भोजन बनाते हैं। इसलिए धूप ना मिल, ना मिलने के कारण, यहाँ पे देखो थोड़ा सा रॉन्ग हो गया है, यहाँ पे धूप, यहाँ पे देखो बड़े ऊ की मात्रा आएगी और कारण में देखो ना है, ये भी गलत है, तो ये दोनों को मैं सही कर देता हूँ।
तो देखो कुछ इस तरीके से आएगा, क्या रहेगा? इसलिए धूप ना मिलने के कारण कम, कमरे में रखा पौधा मुरझा गया। क्या बोल रहे हैं कि यही सारी वजहों से धूप नहीं मिलने के कारण जो पौधा था वो कमरे में मुरझा गया। ओके, अब देखो थर्ड क्या आपको, थर्ड में आपको बोल रहे हैं कि सूर्य के प्रकाश में रखा पौधा हरा क्यों बना रहता है, कक्षा में चर्चा करो। क्या बोल रहे हैं कि जो सूरज की रोशनी में जो पौधा रखा रहता है वो हरा क्यों रहता है, इसकी चर्चा आप क्लास में करो। तो देखो कैसे आप चर्चा चर्चा करोगे, समझ लो आप, आपको कोई दोस्त है कपिल और शिक्षक जो टीचर है उनमें बातें हो रही है। तो देखो कपिल के पहले क्या बोल रहे हैं, गुरुजी पौधे को हरा बनाए रखने के लिए सूर्य प्रकाश क्यों ज़रूरी है। तो देखो जो कपिल है, ये जो बच्चा है, ये अपने गुरु को मतलब अपने टीचर को पूछ रहा है कि गुरुजी जो पौधा है उसको हरा बनाए रखने के लिए हमें सूरज की रोशनी की ज़रूरत क्यों पड़ती है। इसका उत्तर इसका क्या दे रहे हैं शिक्षक जो, शिक्षक जो है, जो टीचर है क्या बोल रहे हैं, खाना पकाने के लिए गर्मी चाहिए। वो क्या बोल रहे हैं कि जब भी हम खाना पकाते हैं उसके लिए गर्मी चाहिए, मतलब आग चाहिए। हमारी रसोई में गैस के चूल्हे पर खाना पकता है। तो और क्या बोल रहे हैं टीचर कि हमारी जो रसोई मतलब जो हमारा किचन है उसमें क्या होता है, गैस का जो चूल्हा रहता है उस पर खाना पकता है, ठीक है। और देखो आगे क्या बोल रहे हैं, गांव में उपले जलाकर चूल्हे में आग उत्पन्न की जाती है। क्या बोल रहे हैं, गांव में उपले, उपले मतलब क्या, जो गोबर से बनता है जिससे आग जलाई जाती है उसे उपले बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, गांव में उपले जलाकर चूल्हे में आग उत्पन्न की जाती है, आग जलाई जाती है। पौधों के पत्ते हवा से कार्बन डाइऑक्साइड और पत्तों के क्लोरोफिल के संयोग से अपना भोजन बनाते हैं। क्या बोल रहे हैं कि जो पौधे रहते हैं वो क्या करते हैं, हवा से कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और जो पत्ते रहते हैं वो क्लोरोफिल की मदद से क्या करते हैं, अपने खाना बनाते हैं। इसके लिए सूर्य प्रकाश की गर्मी आवश्यक है। और क्या बोल रहे हैं, खाना बनाने के लिए जो सूरज की जो रोशनी है उसकी गर्मी बहुत ज़रूरी है। और आगे क्या है, कार्बन शोषण की क्रिया सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में होती है। क्या बोले, जो कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करने की, जो सोखने की प्रक्रिया रहती है वो सूरज की जो रोशनी रहती है उसके उपस्थिति में ही होती है, उसकी प्रेजेंस में ही होती है। इसलिए सूर्य प्रकाश में पौधा हरा होता है। क्या बोले, इसके कारण ही जो सूरज की रोशनी में पौधा रहता है वो हरा भरा रहता है। ओके, तो यहाँ पे हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। अभी अगले वीडियो में मैं आपको दूंगा नेक्स्ट चैप्टर, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो ताकि आपको अगला वीडियो भी मिले। और ये वीडियो जो मैंने मैंने आपको कराया अच्छे से पढ़ लो और रिवाइज कर लो और क्वेश्चन आंसर्स भी लर्न लर्न कर लो ताकि अगर आपका टेस्ट हो तो आपके फुल मार्क्स आए। मिलते हैं अभी अगले वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.